अज़ा हमार रही हैं, वेलकम स्टुडेंट्स, आज हमने फ्रेक्टिकल करेंगे हम 2.2, Find the value of G by free fall method, free fall method से हमने gravitational acceleration की value calculate करने हैं, तो इसमें देखें हमें एक free fall apparatus जो है वो दिखाया हुआ है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, apparatus हमें क्या required है, अपरेटर्स हमें उसके लिए free fall apparatus चाहिए, meter rod, stopwatch, string, candle, metallic bob और match box एक माचिस हमें चाहिए, ठीक है, तो यह जो चीज़े हैं, इतने यह चीज़े हमें required इस प्रक्टिकल को करने के लिए, अच्छा इसमें होता है, क्या basic इसका principle होता है, कि एक bob जो है, उसको हम hang करते हैं, एक thread के साथ, और thread के साथ hang करते हैं, यहाँ पर अब जो bob है, वो initially उसकी speed zero होती है, तो initially rest पहले होता होने के वज़ा से, V.I.E. के value हम zero लेते हैं, अब यहाँ से यह एक pendulum type एक strip जो होती है, इसको हमने adjust कि होते है, तो जब यहाँ से हम इसको burn करते हैं, string को हम burn करते हैं, तो यह जो bob है, वो नीचे की तरफ गिरता है, उसी दोरान जब string यहाँ से हमने इसको cut off कर दिया, तो यह जो pendulum है, pendulum भी इस तरफ move करता है, तो exactly यह होता है, जैसे बॉब जितने टाइम में बॉब इस position पहुंचेगा, उसी दोरान पेंडॉलम यहाँ से move करता है, और यह बॉब किसी एक trip point पे इस trip को strike करता है, तो वो वाला जो sport है, वो हम measure कर लेते हैं, उसकी height जो है, वो हम देख लेते हैं, यहां से meter roll यहां के लगा के, हम इसके साथ उसकी height चेक कर लेते हैं, कितनी height है उसकी, फिर height के लावा जो हम time period है, इसका time period कल्कुलेट करते हैं, time period देखें कितना होगा, अब यह जो pendulum है, इसका quarter होता है, एक oscillation का quarter time होता है, अब जो time period की value लेते हैं, वो हम लेते हैं t by 4, अगर second equation यूज करें हम, तो h is equal to VAT plus half gt square, VAT की value 0 लेनिंग है, अब यह g की value निकालना जाते हैं, 2 multiply होगा, h से 2h, और t square डिवाइड होगा, अब जो time हमने लिया है, वो t by 4 लेना है, एक oscillation का fourth part लेना अपने, t is equal to t by 4, तो जब यहाँ पर t की value पूट करें t by 4, तो 4 का अब आपने क्या लेना square, तो जब हमने t by 4 की value निकाली, तो हमारे पास 4 का square क्या होगा, 16, 16 उपर चला गया, 2 से multiply होगा 32h, और divide by t square, अब यहाँ से हम height calculate करेंग, और time की value और उसके बाद हम वहाँ से gravitational acceleration की value निकाल सकते हैं, तो आईए देखते हैं किस तरह इस practical को हमने perform करना है, students, इस practical में हम G यानि के gravitational acceleration की value फाइंड ओड करेंगे, और free fall method से find out करेंगे, और apparatus जो हमने use करना है, free fall apparatus कहलाता है, और यहाँ पे आप diagram में, इस picture में आप देख रहे हैं, free fall apparatus, इसमें हमने यह करना है कि यह pendulum bob को लटकाना है यहाँ पे, और इस बार के साथ जो के move कर सकता है, यह rod type यह freely move का oscillate कर सकता है, vibrate यानि के कर सकता है इस तरह से, तो इसके साथ हमने बांद के लटकाया है, जैसे ही हम इसको यहाँ से दागा काट के free करेंगे, इस pendulum bob को यह नीचे की तरफ गिरेगा, और गिरते हुए यह इस तरफ oscillate करेगा, तो यहाँ पे आते हुए यह तकराएगा, बाब इसके इस end से, अब जितना distance यहाँ से लेकर यहां तक का इसने cover किया है, हम वो देखेंगे, और इसके साथ साथ इस बार का यहां से यहां तक move करने का जो time है, उतना ही time इसने यहां से यहां तक travel करने के लिए लिया होगा, तो बार का time period find out करते हुए उसका fourth part ले लेंगे हम, और उसकी मदद से फिर हम, यानि के height जो इसने travel की है और जो time period है, उसका fourth part formula input करते हुए हम solve करेंगे, और G की यानि के gravitational acceleration की value find out करेंगे, और यह five steps follow करते हुए हमने यह practical perform करना है, सबसे पहले apparatus देखेंगे, क्या चीज़ें required होंगी हमें इस practical को करने के लिए, procedure step by step discuss करेंगे, यानि के perform किस तरह से करना है practical को, और इसी दरान में measurements जो लेनी हैं, वो देखेंगे और फिर calculations करेंगे, और फिर finally result find out करेंगे, जो के असल में हमने gravitational acceleration की value find out करनी है, तो अब सबसे पहले हम apparatus देख लेते हैं, जो चीज़ें हमें चाहिए इस practical के लिए, apparatus में एक तो हमें free fall apparatus चाहिए होगा, यह stand होता है, जैसे के यहां पे आप आप देख रहे हैं, इसके साथ एक arm लगा होता है, और राम के साथ एक pulley attach होती है, और इस stand के ऊपर भी एक pulley लगी होती है, और इस के साथ, इस stand के साथ एक bar, यानि के एक rod लगी होती है, जो के freely vibrate oscillate, यानि के कर सकती है, तो यह हमारा free fall apparatus है, और इस free fall apparatus को फिर हम balance करने के लिए, plum line यूज़ करेंगे, जो के यहाँ पे आप देख रहे हैं, और plum line इसक्माल करते हुए, हम इसको balance करेंगे, और यहाँ पे इसका leveling security है, जिसकी मदद से इसको हम balance करेंगे, हम एक pendulum bob लेंगे, जैसे के यहाँ पे आप देख रहे हैं, जिसको हम यहाँ पे लटकाएंगे, धागे की मदद से, तो फिर हमें thread की भी ज़रुद पड़ेगी, और धागे को यहाँ से काटने की बज़ए, हम इसको जलाएंगे, match box लेना होगा फिर उसके लिए हमें, और जो length यह यह यहनि के distance यह cover करेगा, उसको measure करने के लिए मीटर रूल की भी ज़रुद पड़ेगी, और कुछ free fall apparatus में, उनके साथ already मीटर रूल जो है वो लगा होता है, तो लेकिन अगर ना लगा हो, तो हमें लग से मीटर रूल लेना पड़ेगा, फिर जब यह bar oscillate करेगा, तो उसका time note करने के लिए, और time period calculate करने के लिए, हमें stop watch भी चाहिए होगी, तो यह तो है apparatus, अगर इसी apparatus को इस्तमाल करते हैं, सबसे पहले arrangement डिसकस कर लेते हैं, तो जैसे कि मैंने आपको बताया, कि हम सबसे पहले apparatus को balance करेंगे, plumb line की मदद से, फिर उसके बाद हम यह करेंगे, त्रेड यानि के धागे की मदद से, हम धागे का एक सरह पैंडलम बाब के साथ बानेंगे, और दूसरा सरह जो है, इस बार के इस end के साथ लगे हुए hook के साथ अटेच करेंगे, और फिर उसी धागे को इस पुली से गुजारते हुए, इस आम के साल लगी पुली से या स्पोर्ट से गुजारते हुए, इस पुली में से गुजारेंगे और बाब को यहां पे लटकाएंगे, अब जब हम बाब को यहां पे लटकाएंगे, तो उसके बाद हम ये वाला पॉइंट जहां पे बाब लटका हुआ है और इस एक बाद का ख्याल रखना है कि बार जिस पॉइंट के पे यनके अपने पेविट पे अड़िस्ट है तो वहां से हमने बाब को थोड़ा सा नीचे रखना है और उस पॉजिशन को हमने माग करना है जो बाब की पॉजिशन है अच्छा अब इसके बाद हमने यहां पे धागे से जो है माच्चस की मदद से यहां से धागे को जलाते हुए हमने धागा एक तरह से तोड़ देना है जिससे बाब फ्रीली नीचे की तरफ गिरेगा और यह बार जो है इस तरफ उसिलेट करेगा बाब इस राड के साथ नीचे किसी पॉइंट पे टकराएगा गिरते हुए और जितना फिर डिस्टंस इसने कवर किया है और उसी दुरान में उतने ही टाइम में यह बार यहां तक पहुंचेगा तो वो टाइम हमने फिर ऑसिलेशन की मदद से फाइंड ओड करना है तो वो टाइम और हाइट जो कवर हुई है वो हम लेते हुए जी की वैल्यू फाइंड ओड करेंगे तो अब प्रोसीजर में आपको एक वीडियो की मदद से समझाने की कोशिश करता हूँ पेंडलम को लटकाने से पहले तो हम बार को या तो उतार लेंगे जैसे कि यहां पे आप देख रहे हैं या अगर हम उसको नहीं उतार सकते तो उसको वहीं पे रखते हुए हम उसके साथ एक पेपर स्ट्रिप लगाएंगे उसके नीचे वाले एंड के साथ तो आप देख रहे हैं कि यहां पे फिर paper strip लगाई गई है टेप की मदद से इसे हम लगाएंगे और फिर इस paper strip को नीचे वाले end के साथ हमने adjust किया है और इसके बाद इसी paper strip के उपर हम एक carbon paper की strip भी लगाएंगे उसकी वज़ा यह है कि जब बाद नीचे गिर रहा होगा तो carbon strip से टकराएगा तो carbon strip फिर जो है वो उसी point पे mark जो है वो paper strip पे छोड़ेगी तो हमने carbon paper को भी जो था वो paper strip के उपर लगा दिया अब हम इसी बार को दुबारा से लटका देंगे free fall apparatus के stand के साथ तो आप देख रहे हैं कि बार को दुबारा से यहां पे लटका दिया है अब हमने बाप को लटकाना है धागे से बांगते हुए इस apparatus के साथ और यहां पे आप देख रहे हैं कि मैंने पैंडलम बाप कीप जाए एक टॉप लिया हुआ है तो यहां पे आप देख रहे हैं कि स्टाप को धागे साथ बांगते हुए बार के साथ नीचे लटकाया और पिविट से नीचे लटकाया है तो पिविट से थोड़ा सा नीचे रखते हुए यहां पे आप देख रहे हैं कि हमने लटकाया और धागे का दूसरा सिरा जो आर्म था उसकी स्पोर्ट में से गुजार और फिर इसी धागे को नीचे रॉट को एक दिए रॉट को एक तरफ लेजाते हुए, याने भार को एक दिए उक्तरफ ले जाते हुए, उसके हुक के साथ अटेच कर दिया अब आप देख은 हैं कि ऴार बार के साथ एटेच है और उपर जाते हुए यही धागा आम के sport के साथ attach है और यहां पर पुली में से गुजरते हुए यहां पर यारा है अब यह वाली position जो इस top की है यानि के बाब की जो position है initial position यह हम mark कर लेंगे इस bar के उपर तो हमने mark कर लिया अब इसके बाद हम धागे को जैसे के आम के उपर से मैंने आपको पताया था जिलाएंगे और जब हम धागे को जिलाएंगे धागा तूटेगा टॉटेगा टॉप नीचे गिरा बार आगे की तरफ मूव हुई और यहां पर आपने देखा के आते हुए टॉप टकराया है बार से अब बार के उपर जो mark लगे हैं उनका दरम्यानी distance find out करने से पहले हम बार को oscillate करव पैंडलम बाप टकराते हुए mark छोड़ गया था कार्बन स्टिप की मदद से उसको हमने point out किया अब हम उपर वाली जो initial position थी टॉप यानिके बाप की वहां से हम नीचे वाली position जहां पे उसने mark छोड़ा था हम चेक करेंगे दरम्यानी फासला तो उस distance covered को जिसको distance of free fall से मैं note down करेंगे और अगर आपके पास ऐसा apparatus है जिसके उपर पहले से meter out मुझूद है तो फिर pendulum bob को जिस initial position पे fix किया था तो वो point B हमने ले ले लेना है और पिर जहां पे उसने mark छोड़ा है नीचे वो point B हमने ले ले लेना है सेंटी मीटर में हमारे पास ये reading आएंगी और मेरे प दसे distance of free fall जो है वो calculate करूंगा तो मेरे पास जो apparatus था उस पे rod यानिके already जो था वो meter rule लगा हुआ था और arm के साथ बार के साथ initial position बाप की जो 7 cm आई थी एंसे में रेपिजेंट की और जहां पे उसने नीचे गिरते हुए mark छोड़ा था बार पे वो 78.7 cm पे छोड़ा था करते हुए distance of free fall find out करूंगा तो distance of free fall 78.7 में से 7 माइनस करते हुए मेरे पास 71.7 cm आया सेंटी मीटर में यहां पे मैंने no down कर लिया अब जैसे कि मैंने आपका बताया था कि हमने oscillations भी बार की लेनी है और 10 oscillation के लिए हमने time note करना है stopwatch की मदद से तो वह भी मैंने no down किया और 2 दो दफा किया यानि कि 2 दफा oscillate करवाया 10-10 vibrations के लिए मैंने time अलग अलग note किया और बार को उतारने से पहले और वो time यहां पे मैं लिख लूँगा तो मेरे पास पहली दफा की 10 vibrations के लिए 15.3 second time आया और दूसी दफा के लिए 15.3 second time आया अब दोनों को add up करके 2 पे divide करते तो दोनों दफा के 10 vibrations के time को add up करते हुए मैंने 2 पे divide किया और mean मेरे पास 15.3 second आया time mean time और अब मैं इसको 10 पे divide करूँगा यानि के total number of vibrations पे और उससे मुझे time period मिल जाएगा तो mean को 10 पे divide करते हुए मुझे time period 1.53 second मिला अब मैं formula में values पूट करूँगा और g की value calculate करूँगा तो add को 32 से multiply करना है हमने जैसे कि यहां पे आप देख रहे हैं 32 और add की value हमरे पास 71.7 आई है यानिके distance of refall और divide by time period का scale लेना है हमने यानिके 1.53 हमरे पास time period है इसका हम scale लेंगे और जब मैं इनको बारी बारी solve करूँगा तो मेरे पास 32 multiply by 71.7 की value का answer आ रहा है 2294.4 और जब मैंने time period का scale लिया तो उसको मैंने round आफ करते हुए मैंने देखा कि 2.34 मेरे पास आ रहा है और जब मैंने divide कर किया यानिके इस fraction को solve किया जी की value के लिए तो 980.5 cm पर secure of second में मेरे पास ये value आ गई यहां पे मैंने पहले अपने experiment के लिए पहली performance के लिए जी की value find out जो की है यहां पे no down कर लूँगा तो पहली दफ़ा perform करते हुए हम आपने देखा कि हमने reading के इस तरह से लिए और जी की value जो है वो find out कर ली calculations की मदद से अब दो दफ़ा दबारा से हमने practical को दोहराना है और दोहराने के लिए हमने यह करना है कि हमारा जो पैंडलम बाब है इसकी initial position अब थोड़ी सी change करके इसको लटकाना है और फिर जो है इसके मताबक इसकी final position भी change हो जाएगी नीचे गिरते हुए और यानि के एक मुख्लिफ position पे अब mark छोड़ेगा और फिर उसके बाद हमने फिर से बार पे distance find out करने से पहले हमने बार को oscillate करवाते हुए time period चेक करना है और जो h मारे पास आया है और जो time period आया है उसको use करते हुए g की value find out करनी है तो यानि के अगली दो दाफा के लिए हमने just ये करना है कि बाप की थोड़ी सी position जो है वो नीचे की तरफ कर देनी है तो इससे ये होगा कि बार थोड़ा सा उपर की तरफ उठ जाएगा यानि के इसको मज़ीद उपर की तरफ उठाना है ताके बाप जो है थोड़ी सी मज़ीद नीचे की तरफ आजाए position इसकी थोड़ी सी change हो जाए तो लेकिन ज्यादा position चेंज नहीं करनी और मतलब थोड़ा से difference के साथ positions जो है वो change करनी है और फिर उसके बाद mark उसने छोड़ा 79.6 cm पे h मैंने find out किया दोनों का difference लेते हुए तो 71.6 cm आगया मेरे पास और फिर मैंने जो time note की है 10 oscillations के लिए वो भी मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ तो 15.4 और 15.2 सेकंड मेरे पास और दफा दस vibrations के लिए आया दोन दफा और फिर मीन 15.3 आगया time period 1.53 सेकंड आगया जी की value जब मैंने height और time period को लेते हुए calculate की तो 979.1 cm पर सकेर आफ सेकंड आगई अब मैं इसी तरह से तीसरी मैंने readings ली तीसरी दफा के perform करने में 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 पास readings ली आगई और जी की value 980.6 cm पर सेकंड आफ सकेर आगई तीनों values को मैं adapt करते हैं जी की average value find out करूंगा तो average value मेरे पास जी की आगई 980.1 cm पर सेकंड सकेर तो यह हमने free fall method से जी की value find out करना सीखी है इस practical में